नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi platform पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग 23 फरवरी 2023 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी संघ लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए पहले प्रश्न की ओर चलते हैं, जिसमें दिया गया है जूट के बारे में कौन से कथन सही हैं। तो पहला कथन है, भारत दुनिया का सबसे बड़ा जूट उत्पादक है। दूसरा कथन है, जूट पैकेजिंग सामग्री अधिनियम सभी खाद्यान्नों को जूट की थैलियों में पैकिंग करना अनिवार्य बनाता है। तीसरा कथन है, जूट की वृद्धि के लिए उच्च तापमान, उच्च वर्षा, आर्द्र परिस्थितियों की आवश्यकता होती है। चौथा कथन है, भारत ने नेपाल और बांग्लादेश से कुछ जूट उत्पादों के आयात पर डंपिंग रोधी शुल्क भी लगाया है। तो दोस्तों, इन चारों कथनों पर आप लोग विचार करें। आइए तब तक इससे संबंधित खबर को देखते हैं। तो यह पीआईबी में आई हुई खबर है। तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि reservation norm for jute packaging material for jute year 2022 and 23 under JPM act 1987। तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि जूट वर्ष 2022-23 यानी 1 जुलाई 2022 से 30 जून 2023 के लिए पैकेजिंग में जूट के अनिवार्य इस्तेमाल के आरक्षण संबंधी नियमों को मंजूरी दी गई है। इन नियमों के तहत खाद्यान्न की 100% और चीनी की 20% पैकिंग जूट बैग में करना अनिवार्य है। इससे जूट उद्योग को काफी बल मिलने की संभावना है। इससे लाखों किसानों और मजदूरों को फायदा मिलेगा। और दोस्तों, इसके साथ-साथ यह पर्यावरण के लिए भी बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि जूट एक प्राकृतिक बायोडिग्रेडेबल, नवीकरणीय और पुनः उपयोग वाला फाइबर है और यह सभी स्थिरता मानकों को भी पूरा करता है। इसलिए यदि सरकार इसके उपयोग को बढ़ावा देती है तो पर्यावरण को भी फायदा होगा। उत्तर भारत के लिए जूट उद्योग भले ही मायने नहीं रखता है, लेकिन यह देश के पूर्वी हिस्से, खासकर पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक जूट का उत्पादन होता है। बिहार, उड़ीसा, असम, त्रिपुरा, मेघालय के लिए महत्वपूर्ण है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के लिए भी यह अब काफी महत्व रखता है। तो जूट पैकेजिंग सामग्री अधिनियम के तहत आरक्षण नियम जूट क्षेत्र में 3.7 लाख श्रमिकों और कई लाख जूट किसानों को प्रत्यक्ष रोजगार उपलब्ध कराता है। तो इस तरह से जेपीएम अधिनियम 1987 जूट किसानों, कामगारों और जूट सामान के उत्पादन में लगे व्यक्तियों के हितों की रक्षा करता है। जूट उद्योग के कुल उत्पादन का 75% जूट के बोरे हैं। इसमें से 85% की आपूर्ति भारतीय खाद्य निगम और राज्य खरीद एजेंसियों को की जाती है और बकाया उत्पादन का निर्यात सीधी बिक्री की जाती है। दोस्तों, जूट की फसल के लिए हल्की बलुई दोमट मिट्टी आवश्यक होती है तथा जल भराव वाली भूमि में इसकी खेती नहीं की जाती, क्योंकि अधिक समय तक पानी भरा रहने पर पौधे नष्ट होने लगते हैं। इसकी खेती के लिए भूमि का पीएच मान सामान्य हो। जूट का पौधा आर्द्र और गर्म जलवायु वाला होता है और इसके जो पटसन का जो पौधा होता है 20 से 25 डिग्री सेल्सियस तापमान पे यह अंकुरित होता है और अंकुरण के बाद इसमें 35 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान यह सहन करता है। तो इस तरह से यह डेल्टाई निचले क्षेत्र में इसका उत्पादन सबसे अधिक होता है। यही कारण है कि भारत में 70% से अधिक जूट का उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है और बिहार, असम अन्य राज्यों में भी होता है। विश्व का सबसे बड़ा जूट उत्पादक देश हमारा भारत ही है। तो और इस तरह से बांग्लादेश से इसको प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ता है, क्योंकि बांग्लादेश भी जूट के उत्पादन में प्रमुख स्थान रखता है। तो अब ऐसे में अब आपको इसका उत्तर मिल गया होगा, यानी इसका चारों उत्तर सही है, अतः उत्तर डी होगा। अब बढ़ते हैं दूसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। तेजस के बारे में कितने कथन सही हैं? यह एक हल्का लड़ाकू विमान है। इसे फ्रांस के सहयोग से विकसित किया गया है। यह बियॉन्ड विजुअल एड मिसाइलों को ले जाने में सक्षम है। इससे संबंधित कितने कथन सही हैं यह आपको बताना है। आइए इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। इंडियन एक्सप्रेस में आई हुई खबर है कि भारतीय लड़ाकू विमान तेजस को, यानी स्वदेशी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, इसका नाम ही है लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, यानी यह हल्का या स्वदेशी, इसमें सीधे सीधे लिखा है स्वदेशी विमान। तो यह न केवल आठ बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइलों को एक साथ ले जाने में सक्षम है, बल्कि सभी देशों यानी फ्रेंच, रशियन, इनके भी हथियारों के साथ साथ अन्य देशों के उन्नत हथियारों को भी यह इंटीग्रेट कर सकता है। दोस्तों, L C A M K two के प्रोजेक्ट डायरेक्टर ने बेंगलुरु में पिछले दिनों आयोजित देश की सबसे बड़ी विमानन प्रदर्शनी एरो इंडिया 2023 के मौके पर बताया कि दुनिया में इस कैटेगरी का कोई अन्य सिंगल इंजन वाला विमान एक साथ आठ बी वी आर यानी बियॉन्ड विजुअल रेंज एक साथ नहीं ले जा सकता है। इसकी ये अनूठी खासियत इसे वैश्विक फर्मों द्वारा निर्मित विमानों के बीच खड़ा कर देती है और इसकी निर्यात क्षमता को भी काफी बढ़ा देंगी। दोस्तों, यह L C A M K two तेजस विमान को डिजाइन करते समय एडवांस्ड फ्रांसीसी और रूसी हथियारों, अन्य पश्चिमी देशों के हथियारों के अलावा अस्त्र यानी एक बीवीआर हवा से हवा में मार करने वाला मिसाइल जैसे स्वदेशी हथियारों के एकीकरण पर भी विचार किया जाता है। अन्य विमानों के विपरीत एलसीए एमके टू कई देशों के अद्वितीय हथियारों को एकीकृत करने में यह सक्षम होगा। दोस्तों एलसीए तेजस के लिए कई देशों से बातचीत भी चल रही है। दोस्तों Hindustan aeronautic limited LCA Tejas M K one A को बेचने के लिए मलेशिया, अर्जेंटीना, मिस्र और बोत्सवाना सहित कई देशों के साथ लगातार बातचीत कर रहा है। तो इस तरह से आने वाले दिनों में हम निर्यात करने में सक्षम होंगे। दोस्तों पिछले साल सितंबर में ही सुरक्षा मामलों की कैबिनेट समिति ने 4.5 पीढ़ी के लड़ाकू विमान एलसीए एम के टू को विकसित करने के लिए 9000 करोड़ रुपए मंजूर भी किए थे। तो आइए अब देखते हैं इसका उत्तर आप लोगों को अब मिल चुका होगा। तो दोस्तों यह उत्तर इसके दो कथन सत्य होंगे, यानी यह हल्का लड़ाकू विमान है और यह बियॉन्ड विजुअल एड मिसाइलों को ले जाने में सक्षम है। चूंकि यह स्वदेशी विमान है तो ऐसे में दूसरा कथन असत्य हो जाता है, तो अतः उत्तर बी होगा। अब बढ़ते हैं तीसरे महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मोहिनीअट्टम केरल में विकसित एक शास्त्रीय नृत्य शैली है। यह ज्यादातर महिला नर्तकियों द्वारा किया जाता है। इसमें नृत्य की लास्य शैली शामिल है। मंदिर के आभूषण नर्तक की पोशाक का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं। तो इन चारों कथनों पर आप लोग विचार करें। इससे संबंधित द इंडियन एक्सप्रेस में आई हुई खबर है। दोस्तों मोहिनीअट्टम केरल की महिलाओं द्वारा किया जाने वाला अर्धशास्त्रीय नृत्य है जो कथकली से अधिक पुराना है। मोहिनीअट्टम का प्रथम संदर्भ माजा मंगलम नारायण नंबूदरी द्वारा संकल्पित व्यवहार माला में पाया जाता है, जो कि 16वीं शताब्दी में यह रचा गया था। दोस्तों इस नृत्य ताल में चार प्रमुख ताल हैं, जिसमें तगानम, जगानम और धगानम तथा सामिश्रम है। और मोहिनीअट्टम का अर्थ ही है कि एक ऐसी महिला जो देखने वालों का मन मोह ले। और धार्मिक मान्यता के अनुसार भगवान विष्णु की एक जानी मानी कहानी है, जब उन्होंने दुग्ध सागर के मंथन के दौरान लोगों को आकर्षित करने के लिए मोहिनी का रूप धारण किया था और भस्मासुर के विनाश की कहानी इसके साथ जुड़ी हुई है। दोस्तों इसकी वेशभूषा की बात करें तो नृत्यांगना को केरल की सफेद और सुनहरी किनारी वाली सुंदर कासावु साड़ी में सजाया जाता है और यह अनिवार्यतः एकल नृत्य है, किंतु वर्तमान समय में इसे समूहों में भी किया जाता है। तो अब इसका उत्तर आप लोगों को मिल ही गया होगा कि इसमें से कितने कथन सही हैं। अब देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मोहिनीअट्टम कर्नाटक नहीं केरल होगा, तो ये पहला कथन असत्य हो जाता है और अन्य तीनों कथन सही हैं, अतः केवल तीन कथन सत्य है, तो उत्तर सी होगा। अब बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। सही कथन कथनों की पहचान कीजिए। चुनाव आयोग भारत में दलों का चुनाव चिन्ह आवंटित करने के लिए जिम्मेदार है, निश्चित रूप से यह कथन सत्य है। दूसरा, किसी राज्यीय दल को दिया गया चुनाव चिन्ह दूसरे राज्य में किसी अन्य दल को आवंटित किया जा सकता है। दोस्तों यह भी कथन सत्य है, अतः उत्तर सी होगा। तो दोस्तों चुनाव आयोग के बारे में जानते ही होंगे कि अनुच्छेद 324 से लेकर के 329 के बीच में भारत का एक चुनाव आयोग होगा, जिसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त तथा दो अन्य आयुक्त होंगे। इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ये छह वर्ष या पैंसठ वर्ष तथा अन्य आयुक्त छह वर्ष या बासठ वर्ष के लिए नियुक्त होते हैं। इनको उसी रीति से हटाया जा सकता है जिस रीति से सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश को हटाया जाता है। और इस तरह से यहाँ पर इनकी कार्यप्रणाली राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद, राज्य विधानसभा के चुनाव को यह ऑर्गेनाइज करता है, निर्वाचक नामावली तैयार करता है, राष्ट्रीय दलों को मान्यता प्रदान करता है और इस तरह से दलीय निर्दलीय लोगों को यह चिन्ह भी प्रदान करता है। अब बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर जो 2021 में आया हुआ है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जीवाणु, कवक, विषाणु उपयुक्त में से किन्हें कृत्रिम संश्लेषित माध्यम से संवर्धित किया जा सकता है? तो दोस्तों इसमें क्या होगा, एक और दो यानी जीवाणु तथा कवक को, विषाणु को संवर्धित नहीं किया जा सकता। तो सूक्ष्म जीवों की विशेषताओं को अलग करने, पहचानने और उनके अध्ययन करने के लिए उन्हें कृत्रिम माध्यम पर विकसित करना आवश्यक है। बैक्टीरिया के पोषण में नमी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पानी के अभाव में बैक्टीरिया नहीं पनप सकते। जीव हमेशा जटिल प्रोटीन से अपनी नाइट्रोजन और कार्बन आवश्यकताओं को प्राप्त नहीं कर सकते और इन पदार्थों को सरल यौगिकों में तोड़ा जाना चाहिए। जिस तापमान पर कल्चर को उष्मायन किया जाता है उसे अवश्य देखा जाना चाहिए। तो इस तरह से कह सकते हैं कि कुछ जीवाणु को कृत्रिम माध्यम में उगाया जा सकता है लेकिन कुछ को नहीं। तो ऐसे में पहला कथन सही हो जाता है और कवक को कृत्रिम माध्यम में उगाया जा सकता है, तो यह कथन सही है। विषाणु की अगर हम बात करें तो बैक्टीरिया और कवक के विपरीत वायरस को बढ़ने के लिए एक जीवित मेजबान की आवश्यकता होती है। तो ऐसे में तीसरा कथन असत्य है, अतः उत्तर इसका केवल ए होगा, यानी केवल एक और दो। अब बढ़ते हैं आज के Fact of the Day में हम लोग बात करेंगे ICAO यानी यानी अंतर्राष्ट्रीय नागर विमानन संगठन, जो कि यह संयुक्त राष्ट्र की एक विशिष्ट एजेंसी है। दोस्तों इसकी स्थापना 1944 में अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमान यानी शिकागो कन्वेंशन के प्रशासन के प्रबंधन के लिए राष्ट्रों द्वारा की गई थी। तो शिकागो कन्वेंशन क्या है? तो शिकागो कन्वेंशन अंतर्राष्ट्रीय नागर विमानन कन्वेंशन, इसे शिकागो कन्वेंशन भी कहा जाता है। 1944 में बावन राष्ट्रों द्वारा हस्ताक्षर किया गया था और उस समय 26 राज्यों द्वारा कन्वेंशन का अनुसमर्थन लंबित था। अतः अनंतिम अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन की स्थापना की गई थी और इस तरह से जून 1945 से 47 तक कार्य किया और 1947 तक 26 राष्ट्रों का अनुसमर्थन इसे प्राप्त हुआ। दोस्तों ICAO 1947 में अस्तित्व में आया और उसी वर्ष आईसीएओ को आर्थिक और सामाजिक परिषद से जुड़ी संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी भी बना दिया गया। कन्वेंशन हवाई क्षेत्र, विमान पंजीकरण और सुरक्षा के नियमों को स्थापित करता है। हवाई क्षेत्र के संबंध में हस्ताक्षरकर्ताओं के अधिकारों का विवरण देता है। कन्वेंशन भी पारगमन में दुगना कराधान से वायु ईंधन को छूट भी देता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संधि 1944 में संशोधन से संबंधित अनुच्छेद 3 और अनुच्छेद 50 ए और अनुच्छेद 56 से जुड़े तीन प्रोटोकॉल को पुष्टि तीन प्रोटोकॉल की पुष्टि को मंजूरी दी है। यानी पिछले 78 वर्षों में शिकागो संधि में कुछ संशोधन हुए हैं। भारत समय समय पर इसमें अमेंडमेंट की पुष्टि करता रहा है। तो दोस्तों इसमें जो पहला जो है पुष्टि प्रोटोकॉल की, पहले में एक प्रोटोकॉल में उड़ान भर रहे नागरिक विमान के खिलाफ हथियारों के उपयोग का सहारा लेने से सदस्य देशों को रोकने के लिए शिकागो संधि 1944 में अनुच्छेद 3 को शामिल करने से संबंधित है। दूसरा है एक अन्य प्रोटोकॉल में आईसीएओ परिषद की शक्ति को 36 से बढ़ाकर 40 करने के लिए शिकागो संधि के अनुच्छेद 50 ए में संशोधन करने का विषय है। जबकि तीसरे में है कि नौवहन आयोग की शक्ति को 18 से बढ़ाकर 21 करने के लिए अनुच्छेद 56 में संशोधन करने से संबंधित है। और शिकागो कन्वेंशन के बारे में आपको बता ही दिया। तो दोस्तों यह पुष्टि अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संधि में निहित सिद्धांतों के प्रति भारत की प्रतिबद्धता को दोहराएगी और यह पुष्टि भारत को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन से संबंधित मामलों में अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए बेहतर संभावनाएं एवं अवसर भी प्रदान करेगी। तो इस तरह से यह भी महत्वपूर्ण था। दोस्तों पहला प्रश्न है कि चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी और वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है। दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जूट का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन सा है। तो इन दोनों प्रश्नों के उत्तर आप लोग जरूर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा। यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।